दोस्तों नमस्कार, स्वागत है आपका कॉन्सेप्ट स्कूल यूट्यूब चैनल में। आज हम लोग थोड़ा सा बात करेंगे कि जो J S S C C G L के एग्ज़ाम में आखिरी पंद्रह दिन बचे हुए हैं, इसमें आपको किस तरह से रिवीजन करना चाहिए, क्या स्ट्रैटेजी होनी चाहिए और कैसे आपका जो आखिरी पंद्रह दिन बचे हैं इसमें ज़्यादा से ज़्यादा आप बार रिवीजन करें और आपका जो तैयारी है और ज़्यादा मजबूत हो जाए। तो इसको हम लोग देखेंगे और ये प्रॉपर डे वाइज देखेंगे कि किस तरह से आपको एक रूटीन बना के अच्छे से रणनीति बना के आपको इसको फॉलो करना चाहिए और जो आखिरी आपका तैयारी है वो और तगड़ी होनी चाहिए ताकि आप और लोगों से एग्ज़ाम में बेहतर कर सकें, तभी रिज़ल्ट जो है वो संभव है। तो देखिए, अगर हम लोग J S S C C G L पहले एग्ज़ाम की बात करें तो आपको पता है कि ये एग्ज़ाम जो है वो होने वाला है अट्ठाईस और चार को, ठीक है। तो हम लोग यहाँ पे क्या करते हैं, तो इसको हम लोग अट्ठाईस जनवरी को ही लेकर चल रहे हैं, चार को छोड़ देते हैं, ठीक है। तो अट्ठाईस जनवरी को अगर आप लेकर चलें तो यहाँ पे आपको कितने दिन बच रहे हैं आप ये देखिए। कल आपके पास है, कल है चौदह तारीख, फिर पंद्रह, फिर आगे सोलह, सत्रह, अठारह, उन्नीस और फिर बीस। फिर यहाँ पे आप देखेंगे इक्कीस, बाईस, तेईस, चौबीस, पच्चीस और छब्बीस, ठीक है। तो इतना ही दिन आपको आपके पास बचेगा। यानी सत्ताईस तारीख को अगर आपका सेंटर थोड़ा सा दूर है या फिर और भी किसी परेशानी की वजह से आपको एक दिन पहले थोड़ा सा प्रिपेयर होना पड़ेगा अच्छे से, तो एक दिन को हम लोग छोड़ रहे हैं। यानी अगर कल से काउंट करें तो आपके पास तीन और इधर चार, सात दिन और तीन दस और तीन तेरह दिन आपके पास प्रॉपर बच रहा है, ठीक है, अट्ठाईस जनवरी के लिए। तो यहाँ पे क्या तरीका अपनाया जाना चाहिए जिससे आपकी तैयारी और बेहतर हो जाए, इस पर हम लोग थोड़ा सा डिस्कस करेंगे। और उन्हीं चीज़ों को या इसी तरह से आप अगर फॉलो करते हैं तो आप अच्छे से रिवीजन कर पाएंगे, नहीं तो कोई ना कोई ऐसा सेक्शन रह जाएगा आपका जो मतलब जिसको आप रिवीजन अच्छे से नहीं कर पाएंगे और हो सकता है वहाँ से क्वेश्चन बने और फिर आप गलत कर दें। तो यहाँ पे हमारा टारगेट यही है कि जो भी सिलेबस है, ठीक है, जो भी सिलेबस है उस सिलेबस के हर टॉपिक को आप टच कर पाएँ, ठीक है। सारा टॉपिक को एक बार टच करें और यानी रिवीजन करें और उसके बाद ही आप एग्जाम हॉल में जाएं। यही पर्पस है इस वीडियो का। तो देखिए, सबसे पहले हम थोड़ा सा यहाँ पर सब्जेक्ट को समझते हैं कि हमारे पास कौन कौन सा सब्जेक्ट जो है वो अभी फ़िलहाल है। तो देखिए, सब्जेक्ट में अगर बात करें तो पेपर थ्री को पहले लेते हैं हम लोग। पेपर टू के बारे में तो आप लोग जानते ही। तो पेपर थ्री में हम लोग लेंगे तो सबसे पहले आपका झारखंड आता है, ठीक है। अब ये झारखंड है फोर्टी, चालीस मार्क्स का है, तो ये बड़ा रोल प्ले करेगा। इसके बाद आपके पास कंप्यूटर है, ठीक है, कंप्यूटर भी बीस मार्क्स का है, तो ये भी बड़ा रोल पे प्ले करेगा। फिर आपके पास मैथ है, ठीक है, रीजनिंग है, मैथ रीजनिंग तो है ही। इसके बाद क्या है, तो यहाँ पे आप करंट अफेयर्स को लीजिए, करंट अफेयर्स एक अच्छा रोल प्ले करेगा, करंट अफेयर्स। फिर आप जब आगे बढ़ेंगे तो आगे आपके पास हिस्ट्री है, हिस्ट्री का तीनों सेक्शन है, और उसके बाद ज्योग्राफी है, ठीक है। ज्योग्राफी के बाद क्या है, पॉलिटी है, ठीक है, पॉलिटी, और पॉलिटी के बाद क्या है तो इकोनॉमिक्स है, या इकोनॉमिक्स से पहले आप साइंस को रख सकते हैं, साइंस, और इकोनॉमिक्स के साथ साथ आप यहाँ पर विविध को शामिल कीजिए, जो विविध वाला सेक्शन है वो भी है, मिसेलेनियस वाला। तो ये सारे टॉपिक्स मेन आपके पास निकल के आएंगे जिसको आपको देखना पड़ेगा या देखना चाहिए अच्छे से। तो देखिए यहाँ पे क्या होनी चाहिए तैयारी का तरीका, यानी इन जो ये जो आपके पास दिन बचे हुए हैं, जैसे अगर आप बात करें चौदह तारीख को आपको क्या करना चाहिए, तो इसमें आपको एक टॉपिक किसी को फिक्स कर लेना चाहिए। जैसे मान लीजिए कि आपको पता है कि झारखंड में, झारखंड जीके में इस सेक्शन से क्वेश्चन ज़्यादा आता है, ठीक है। तो झारखंड जीके चूँकि चालीस मार्क्स का है, तो अगर आपकी तैयारी या कॉन्फिडेंस इसमें नहीं बना है तो झारखंड जीके के एक एक टॉपिक को डेली लेकर चलिए, ठीक है। तो यहाँ पे हम लोग चौदह तारीख को बात करते हैं कि आपको चौदह तारीख को क्या करना चाहिए। तो चौदह तारीख को मान लीजिए कि यहाँ पे झारखंड जीके का आपने ले लिया है जो मॉडर्न हिस्ट्री वाला पार्ट है, यानी अठारह सौ सत्तावन के बाद वाला, उस सेक्शन को आपको चौदह तारीख को ख़त्म कर देना है, ठीक है। और यहाँ पे आपको ध्यान ये रखना है कि जैसे आप झारखंड का मॉडर्न पढ़ते हैं उसी समय आप क्या करें कि नेशनल वाला जो मॉडर्न हिस्ट्री है उसको भी आप पढ़ लें, ठीक है। तो यहाँ पे जो नेशनल वाला मॉडर्न हिस्ट्री है उसको भी इसी दिन समाप्त कर दीजिए, ठीक है, नेशनल मॉडर्न हिस्ट्री। तो ये आपका एक चौदह तारीख का प्लान होना चाहिए इस तरह से। इसके अलावा आपको जो रखना होगा वो करंट अफेयर्स आपको रखना होगा, डेली रखना होगा, करंट अफेयर्स आप नहीं छोड़ सकते। इसके अलावा मैथ और रीजनिंग का डेली आपको प्रैक्टिस जो है वो करना चाहिए, ठीक है, इसको भी मत छोड़िएगा। तो ये दो हो गया। तो इस तरह से आपका एक दिन का रूटीन चलना चाहिए और प्लस इसमें आप पेपर टू रख देंगे। अगर आप फुल टाइम तैयारी कर रहे हैं तो आप आसानी से पेपर टू को भी इसमें रख के चल सकते हैं। तो इस तरह का आपका प्लान होना चाहिए, यानी झारखंड जीके मॉडर्न हिस्ट्री रख रहे हैं तो आपको नेशनल मॉडर्न हिस्ट्री रखना है और साथ में करंट अफेयर्स, मैथ, रीजनिंग और पेपर टू को लेकर चलना है, ठीक है। पेपर टू में भी उसी तरह से जो ज़्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक है उसको आपको रखना है। और अब छोटा छोटा टारगेट बनाने से काम नहीं चलेगा, अब आपको पूरा बड़ा टारगेट बनाना होगा। यानी झारखंड जीके के मॉडर्न को एक बार आप पूरा रिवाइज करेंगे और नेशनल वाले मॉडर्न को भी एक बार पूरा रिवाइज करेंगे, जिस भी सोर्स से आप कर रहे हैं। जैसे लूसेंट है तो लूसेंट से आप आसानी से कर सकते हैं, ठीक है। तो ये आपका चौदह तारीख को प्लान बनेगा। यानी ये जो तीन सेक्शन आपको बाद का दिखाई दे रहा है, ये तीन सेक्शन ये तीन सेक्शन डेली चलेगा, ठीक है, बदलाव यहाँ पर होगा। अब आगे आप पंद्रह तारीख को बात करें तो पंद्रह तारीख को इस तरह से आपका रूटीन होना चाहिए कि जैसे मान लीजिए झारखंड जीके में आप उठा रहे हैं ज्योग्राफी, ठीक है, तो झारखंड जीके में जब आप ज्योग्राफी उठा रहे हैं तो यहीं पर आपको नेशनल वाला ज्योग्राफी भी कर लेना है, ठीक है, नेशनल वाला ज्योग्राफी भी पूरा करने का प्रयास करना है। और कोशिश कीजिएगा तो होगा, क्योंकि आपने पहले पढ़ा हुआ है तो आपको लाइन बाय लाइन पढ़ने की आवश्यकता नहीं। तो यहाँ पे ऐसे ही याद रखिएगा कि जब आप झारखंड ज्योग्राफी करें तो आप नेशनल वाला ज्योग्राफी भी कर लें और बाकी ये जो तीन सेक्शन मैंने बताया, सी ए, मैथ, रीजनिंग और पेपर टू, ये कंटिन्यू चलता रहेगा। उसी प्रकार से अगर बात करें कि सोलह तारीख को आपको क्या करना चाहिए। तो सोलह तारीख को मान लीजिए कि झारखंड जीके में आपने क्या उठाया, तो यहाँ से आपने इसका पॉलिटी वाला सेक्शन थोड़ा सा देखने का आपको मन किया, तो जैसे ही आप यहाँ का पॉलिटी उठाते हैं तो आपको नेशनल वाला पॉलिटी को भी साथ में लेते हुए चलना है, ठीक है। तो यही बेहतर स्ट्रैटेजी होती है किसी भी एग्जाम की तैयारी की। तो जब आप दोनों को सिमिलरली लेके चलेंगे तो आपका जो डाउट है वो भी क्लियर हो जाएगा, ठीक है, और आपका जो कॉन्सेप्ट है वो भी क्लियर हो जाएगा और साथ में प्रॉपर रिवीजन भी हो जाएगा। तो आपको दोनों को ही साथ साथ में लेके चलना है और बाकी ये तीनों सेक्शन जो ऊपर बताया मैंने उसको साथ में लेके चलिएगा। फिर उसी प्रकार से सत्रह को जब आप आएंगे तो आप सत्रह को क्या करेंगे कि अब यहाँ पे देखिए हिस्ट्री हो गया मॉडर्न, फिर ज्योग्राफी हो गया, फिर पॉलिटी हो गया। तो यहाँ पे जैसे आप क्या कीजिए कि झारखंड का एंशिएंट हिस्ट्री उठा लीजिए, ठीक है, प्राचीन भारत, और उसी तरह से भारत वाला भी प्राचीन भारत यहाँ पे उठा लीजिए। उसी तरह से अठारह को सिमिलरली यहाँ पे मिडिएवल उठा लीजिए, मध्यकालीन भारत, और यहाँ पे इसका मध्यकालीन भारत, ऐसे करते हुए चलिए। यानी जहाँ जहाँ पे सिमिलर टॉपिक मिल रहा है उसको साथ साथ दोनों को अगर आप लेकर चलते हैं तो आपको आसान होगी चीज़ें और याद भी होंगी और दोनों लिंक भी होगी। देखिए लिंक तो होता ही है, आप जानते हैं कि जो भारत का इतिहास है उससे झारखंड का इतिहास अलग तो नहीं हो सकता। हो सकता है कुछ शासक के नाम अलग हो जाए, बाकी जैसे मान लीजिए मौर्य काल पूरे भारत में फैला हुआ था, उसी तरह से अब भारत के अंदर झारखंड आता है तो वो इतिहास झारखंड में भी दिखाई देगा। यानी वहाँ पे मौर्य काल में जो भी प्रशासन या शासनिक व्यवस्था रही है वो सारा झारखंड में भी आपको दिखाई देगा। तो ऐसा नहीं है कि अलग अलग है, ठीक है, दोनों को आप सिमिलरली लेकर आसानी से चल सकते हैं। अब देखिए यहाँ तक अब जब ऐसे ऐसे साथ साथ में चलेंगे तो कुछ झारखंड का जो सेक्शन है वो आगे चल के अलग हो जाएगा, तो उसको आपको अलग रखना है, ठीक है। यहाँ तक आपने मान लीजिए मध्यकालीन इतिहास तक सिमिलर चल रहा था तो समाप्त कर दिया। फिर आप उन्नीस तारीख को क्या कीजिए कि झारखंड का जब आप इकोनॉमिक्स देखें, ठीक है, तो यहाँ पर नेशनल वाला इकोनॉमिक्स भी देख लें, ठीक है। नेशनल वाला इकोनॉमिक्स कोई बहुत ज़्यादा डीपली जाने का जरूरत नहीं है, लूसेंट में जितना दिया है उतना काफ़ी है, वहीं से लगभग क्वेश्चन आ जाता है। और कुछ टेढ़ा मेढ़ा क्वेश्चन आता है तो आप कहीं से भी पढ़िएगा तो उसमें कन्फ्यूजन आपको बनेगा और आप गलत कर देंगे, इसलिए इस पर ज़्यादा फोकस नहीं करना है। इकोनॉमिक्स वाले सेक्शन पे एक आध क्वेश्चन ही रहता है, ज़्यादा क्वेश्चन भी नहीं रहता है, ठीक है। तो इस तरह से आप इसको कर लेंगे। फिर आप जब बीस तारीख को जाएंगे तो यहाँ पे एक दिन आपको क्या करना है कि बायो को रखना है, ठीक है, पूरा बायो एक दिन आप बायो रखें और बायो के साथ साथ कुछ सेक्शन आप रख लें यहाँ पर विविध का, ठीक है, विविध का सेक्शन यहाँ पे रख सकते हैं। अब जब बायो प्लस विविध रख रहे हैं तो विविध आप झारखंड वाला भी थोड़ा देख लीजिए, तो यहाँ पे ये काम करना है, यानी यहाँ पर झारखंड विविध आपको देख लेना चाहिए। उसी तरह से जब आप इक्कीस तारीख को आएंगे तो यहाँ पे क्या करना चाहिए, फिजिक्स देखना चाहिए, ठीक है। जब आप फिजिक्स देख रहे हैं तो यहाँ पे झारखंड का कोई एक टॉपिक ले लीजिए और एक नेशनल वाला कोई शॉर्ट टॉपिक ले लीजिए। जैसे नेशनल वाला ही मान लीजिए विविध आपको याद नहीं हो पाया रहे या इस विविध वाला सेक्शन थोड़ा बड़ा है तो अगर छूट गया हो तो इसको आप यहाँ पे शामिल कर सकते हैं। उसी तरह से झारखंड विविध को भी ले लीजिए या फिर संस्कृति को ले लीजिए।
ठीक है, कुछ टॉपिक्स सेलेक्ट करके। उसी तरह से जब आप बाईस में आएंगे तो बाईस तारीख को आप क्या कीजिए, यहाँ पर केमिस्ट्री के कुछ सेक्शंस को कर लीजिए और फिर यहाँ पर विविध या फिर और कोई सेक्शंस उठा के यहाँ पर रख सकते हैं, इस तरह से। उसके बाद यहाँ पर आप क्या करें, एक चीज़ यहाँ पर छूट रहा है, ये जो तीन हमने यहाँ पर देखा है यानी करंट अफेयर्स, मैथ, रीजनिंग और पेपर टू, इसी में थोड़ा सा कंप्यूटर को भी रखें आप, ठीक है। एक ही टॉपिक रखें, छोटा टॉपिक ही रखें, लेकिन कंप्यूटर को भी आपको डेली करते हुए चलना है, क्योंकि इससे बीस क्वेश्चन है, कोई एक दो क्वेश्चन नहीं है, बीस क्वेश्चन है, तो आप इसको छोड़ नहीं सकते हैं, इसको भी लगातार आपको लेकर चलना चाहिए। तो उसी तरह से आप आगे का प्लान करेंगे। फिर आपका बाईस के बाद तेईस तारीख आएगा, तो तेईस तारीख को आप क्या करेंगे कि तेईस तारीख को भी जो भी एक बड़ा सब्जेक्ट यहाँ पे बच रहा है, जैसे हमने यहाँ पर जो देखा था इसमें हिस्ट्री हो ही गया है, तो अब मान लीजिए यहाँ तक हमने सारा लगभग जो चैप्टर्स हैं उनको कंप्लीट कर लिया बाईस तारीख तक एक एक बार। तो तेईस से क्या करें, वापस से रिवाइज़ करें, यानी तेईस को क्या कीजिए कि वापस से जो हिस्ट्री है उसको रिवाइज़ कीजिए और हिस्ट्री में मॉडर्न को फिर से वापस ले आइए यहाँ पे, और बाकी जो सेक्शन है वो चल रहा है, ठीक है। तो मॉडर्न को यहाँ पे झारखंड और इंडिया दोनों का मॉडर्न हिस्ट्री को एक साथ सिमिलरली लेकर चलिए। उसी तरह से चौबीस को आप क्या कीजिए, तो चौबीस को वापस से साइंस ले आइए, क्योंकि साइंस बड़ा सेक्शन है, ठीक है, साइंस लेकर आइए और साइंस के साथ झारखंड का कोई एक टॉपिक रखिए। उसी तरह से पच्चीस को क्या कीजिए, तो आप कंप्यूटर को लाइए और यहाँ पे कंप्यूटर को ज़्यादा समय दीजिए, ठीक है। तो कंप्यूटर को यहाँ पे ले आइए और झारखंड का कोई एक टॉपिक, बाकी जो उधर सेक्शन था वो सारा शामिल रहेगा, तो ऐसे लेकर चलिए। अब आपके पास एक दिन बचेगा छब्बीस, तो इस दिन क्या करिए कि जो भी आपको कन्फ्यूजन वाला लग रहा है उसको थोड़ा सा याद कर लीजिए, यानी उन सारे टॉपिक्स को चुन चुन के आप पहले ही, यानी जब इन दिनों में आप तैयारी कर रहे हैं, यानी चौदह से लेकर जो पच्चीस दिन की आपकी जर्नी चल रही है, तो इसमें क्या होगा कि कुछ टॉपिक्स आपको ऐसा मिलेगा जो याद नहीं होगा, जिसमें आपको कॉन्फिडेंस नहीं आएगा, तो उन सारे टॉपिक्स को क्या करना है, नोट करते हुए चलना है, ठीक है। यहाँ से आपको एक कॉपी भी रखनी होगी और उसमें नोट करने की प्रक्रिया भी आपको चलाते रहना है, यानी उसको नोट करते हुए चलना है। और छब्बीस तारीख को जो आपने नोट किया है उसी को यहाँ पर रिवाइज़ करिएगा, ठीक है, क्योंकि आपको जो चीज़ें क्लियर है वहाँ पे कन्फ्यूजन नहीं बनेगा। जो कन्फ्यूजन वाला है वही आप एग्जाम हॉल में भी कन्फ्यूज होंगे, और कई बार ऐसा होता है कि पढ़ा हुआ जो आप अच्छे से पढ़े हैं उसमें भी कन्फ्यूज हो जाते हैं, लेकिन जनरली देखा जाए तो यही होता है। तो छब्बीस तारीख को जो आप इन दिनों में, यानी चौदह से लेकर पच्चीस, यानी दस दिन ग्यारह दिन में जो आप निकालेंगे, जो आपका कन्फ्यूजिंग पॉइंट्स है उनको आप नोट करने के बाद छब्बीस तारीख को कम्प्लीटली पढ़ेंगे और यहाँ पे थोड़ा सा विविध सेक्शन वगैरह देखने का प्रयास करेंगे। तो इस तरह से आप अगर आप करते हैं तो आपका, आप देख पा रहे हैं कि दो बार लगभग रिवीजन हो जा रहा है, और दो बार जो भी रिवीजन करके जाएगा अब उसका कॉन्फिडेंस आप समझ सकते हैं कि और लोगों से बेहतर होगा, और इसमें कोई भटकाव नहीं है, ठीक है, सीधा सीधा सिलेबस वाइज ही आपको चलना है।
ठीक है। तो ये जो आपका सेक्शन है ये लास्ट वाला, यानी करंट, मैथ, रीजनिंग और पेपर टू और साथ में कंप्यूटर, इसको आप तब तक लेकर चलिए जब तक कि कंप्यूटर शुरू नहीं हो जाता, ठीक है। तो ये सबको डेली आपको लेकर चलना है और बाकी इधर जो मैंने बताया उसको इस तरह से अगर आप लेकर चलते हैं तो आपको डेफिनेटली आपका कॉन्फिडेंस जो है और बढ़ेगा और एग्ज़ाम हॉल में आप अच्छा मार्क्स गेन करेंगे। तो उम्मीद करते हैं कि चीज़ें समझ में आई होंगी और इसको अप्लाई करके देखिए, आपको दो तीन दिन में ही इसका फ़ायदा दिखने लगेगा। इससे पहले जो मैंने स्ट्रैटेजी के लिए जो वीडियो बनाया था उसको भी अगर आपने देखकर फॉलो किया होगा तो उससे भी आपको फ़ायदा मिला होगा। तो अगर वीडियो पसंद आया हो तो लाइक कर लीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। मिलते हैं अगले वीडियो में। Thank you so much.